नमस्कार फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, कंप्यूटर के टॉप 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कंप्लीट किए जाएंगे इस वीडियो में। सभी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं कंप्यूटर विषय के। फ्रेंड्स, कंप्यूटर के सभी टॉपिक्स को हैंड राइटिंग नोट्स में और वन लाइनर वे में आपको कंप्लीट करवाया है। हर एक टॉपिक को MS Excel है, MS Word है, एक ही प्लेलिस्ट में सभी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिल जाएगी इन सभी टॉपिक्स की, एक ही प्लेलिस्ट में है ये सभी। POWERPOINT, INTERNET 3 parts में कवर किया है, कंप्यूटर ईमेल को 2 पार्ट्स में कवर किया है, MS access, memory और कीबोर्ड शॉर्टकट कीज और फंक्शन कीज की शॉर्टकट कीज भी अलग से एक वीडियो में अवेलेबल करवाई है। Operating system, computer language, types of computer topic को भी और MS office को, जनरेशन ऑफ कंप्यूटर को भी। तो फ्रेंड्स, ये वीडियोज़ आप ज़रूर देख लें। अब शुरू करते हैं आज का video, questions, multiple choice questions. Friends, खुद से भी आंसर देने की कोशिश कीजिएगा इनकी। निम्नलिखित उत्पादों में से कौन सा उत्पाद पेंटियम ब्रांड के नाम से बेचा जाता है? कौन सा ब्रांड है जो पेंटियम ब्रांड के नाम से बेचा जाता है? मोबाइल चिप है, कंप्यूटर चिप है, कंप्यूटर है या फिर माइक्रो प्रोसेसर है? तो फ्रेंड्स, वो ब्रांड है माइक्रो प्रोसेसर, ऑप्शन डी इसका करेक्ट रहेगा। और फ्रेंड्स, जनरेशन वाले कंप्यूटर में मैंने बताया था कि माइक्रो प्रोसेसर का संबंध ये किस पीढ़ी की देन है, यानी किस पीढ़ी का मुख्य घटक है, ये मेन कंपोनेंट है, कहाँ से इसकी, कौन सी पीढ़ी से इसकी शुरुआत हुई थी माइक्रो प्रोसेसर की। कंप्यूटर चिप्स, IC chips का मैं बता देता हूँ, इसकी शुरुआत हुई थी थर्ड जनरेशन से। नेक्स्ट, कंप्यूटर भाषा जावा के आविष्कारक कौन है? तो जावा के आविष्कारक की बात की जाए तो उस व्यक्ति का नाम है जेम्स गोसलिंग। जेम्स गोसलिंग माने जाते हैं कंप्यूटर जावा भाषा के आविष्कारक। और जावा कंप्यूटर में INTERNET की भाषा कहलाती है। तो आविष्कारक कौन है, कौन सी कंपनी पूछ रखा है यहाँ पर? IBM है, माइक्रोसॉफ्ट है, सन माइक्रोसिस्टम इन्फो सिस्टम है। तो सन माइक्रो सिस्टम वो कंपनी है जिसने जावा भाषा का आविष्कार किया था। जावा भाषा की आविष्कारक कौन सी कंपनी है? Sun micro systems. Next question friends, ये मॉडेम की परिभाषा है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। ऐसी युक्ति जो आंकड़ों को आवेगों में परिवर्तित करती है तथा उन्हें टर्मिनल से कंप्यूटर की ओर, कंप्यूटर से टर्मिनल को टेलीफोन लाइन पर संप्रेषित करती है, वह है। तो इसका सही जवाब है मॉडेम, ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। तो मॉडेम इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर, मॉडेम की फुल फॉर्म होती है। और फ्रेंड्स, मॉडेम क्या काम आता है? कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन से जोड़ने के काम आता है। तो यही बात इस क्वेश्चन में कही गई है और ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के इसमें बताई गई है। तो ये मॉड्यूलेटर का काम रहता है, मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर इसकी फुल फॉर्म होती है मॉडेम की। नेक्स्ट, याहू, गूगल और MSN ये क्या है? ऑप्शंस दिए गए हैं आपको, चारों में से सही जवाब छांट के बताना आपको। तो ये सभी हैं INTERNET INTERNET साइट्स हैं याहू, गूगल और MSN। Next, computer की भौतिक बनावट को क्या कहते हैं? कंप्यूटर की भौतिक बनावट क्या कहलाती है? यानी कंप्यूटर के वो पार्ट जिनको हम छूकर देख सकते हैं, और कुछ एक ऐसे पार्ट होते हैं जिनको हम छूकर नहीं देख सकते, वो होते हैं सॉफ्टवेयर होते हैं। लेकिन भौतिक बनावट क्या कहलाती है? हार्डवेयर। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट, प्रोग्राम हेतु विकसित की गई कंप्यूटर की भाषा कौन सी है? प्रोग्राम हेतु सबसे पहले विकसित की गई, यानी कंप्यूटर की सबसे पहली भाषा, सबसे पुरानी भाषा जो प्रोग्राम के लिए विकसित की गई वो भाषा कौन सी थी? तो फ्रेंड्स सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर्स में ये विकसित की गई थी। ये भाषा थी फोर्ट्रान। फोर्ट्रान की फुल फॉर्म होती है फॉर्मूला ट्रांसलेशन। फॉर्मूला FOR को अलग कर दो, फॉर्मूला बन गया, ट्रांस से ट्रांसलेशन, ये इसकी फुल फॉर्म है। और सेकंड जनरेशन के दौरान 1957 में ये भाषा विकसित की गई थी। फर्स्ट जनरेशन के दौरान फ्रेंड्स मशीन लैंग्वेज का यूज किया जाता था। और ये जो हाई लेवल लैंग्वेजेज, इनको हाई लेवल लैंग्वेजेज बोला जाता है। एक तो होती है लो लेवल लैंग्वेजेज, एक हाई लेवल लैंग्वेजेज। तो हाई लेवल लैंग्वेजेज में आती हैं ये कोबोल और फोर्ट्रान। कंप्यूटर्स की सेकंड जनरेशन थी, उसके दौरान ये विकसित की गई थी। फर्स्ट जनरेशन थी 1942 से 1955 तक, फिर 1957 में ये विकसित की गई थी फोर्ट्रान, तब सेकंड जनरेशन शुरू हो गई थी। और कोबोल की फुल फॉर्म कमेंट्स में लिखिए। मेरा जो लैंग्वेज वाला वीडियो है वो पूरा देख लीजिए, सभी की फुल फॉर्म आपको याद हो जाएगी सभी की। बेसिक की फुल फॉर्म भी आप लिख के बताइए कमेंट्स में। इसमें कोबोल में बी का मतलब होता है बिजनेस, यानी बी का मतलब है बिजनेस, यानी बिजनेस पर्पज के लिए ये व्यवसायिक कार्यों में ये भाषा यूज की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चंस देख लेते हैं। 5 और 6 का हमने पहले कर लिया है, 7 का देखते हैं। कंप्यूटर के संचालन में प्रयुक्त प्रोग्राम, नियम तथा कंप्यूटर क्रियाओं से संबंधित अन्य लिखित चिप में दर्ज सामग्री को कहा जाता है। तो फ्रेंड्स ये क्या है, किसकी डेफिनेशन है? ये सारी सॉफ्टवेयर की डेफिनेशन है। सॉफ्टवेयर इसका ऑप्शन ए इसका करेक्ट जवाब रहेगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा एक कंप्यूटर की भाषा नहीं है? इनमें से कौन सी एक कंप्यूटर की भाषा नहीं है? तो सभी भाषाएं आपको पता होना चाहिए। बेसिक भी एक कंप्यूटर की भाषा है और सी भी कंप्यूटर की भाषा है। फास्ट कोई भी कंप्यूटर की भाषा नहीं है। फोरट्रान भी कंप्यूटर की भाषा है। ये सबसे पहले विकसित की गई प्रोग्रामिंग भाषा है कंप्यूटर की। इससे पहले मशीन लैंग्वेज का यूज किया जा रहा था। फोरट्रान की फुल फॉर्म पहले बता चुका हूँ, कमेंट्स में लिखिए।
ये नेक्स्ट कंप्यूटर की डेफिनेशन है, आपको पता होना चाहिए कंप्यूटर क्या क्या कर सकता है। आंकड़ों के भंडारण करने वाली एक सक्षम युक्ति है, कंप्यूटर सही है ये। आंकड़ों के विश्लेषण करने के लिए सक्षम है, ये भी सही है। पूर्ण गोपनीयता बनाए रखने में सक्षम है, सही है ये भी। कभी कभी वायरस द्वारा आक्रमित होता है, हाँ कभी कभी वायरस द्वारा भी अटैक किए जाते हैं कंप्यूटर्स में। तो ये सभी चारों ऑप्शंस सही है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट रहेगा। कंप्यूटर के संदर्भ में रैम का तात्पर्य किससे है? रैम की फुल फॉर्म यहाँ से पूछ रखी है आपसे। रैम की फुल फॉर्म होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो इसका सही जवाब कौन सा है? Option B, random access memory, ये सही जवाब है। और ये प्राइमरी मेमोरी में गिने जाते हैं रैम और रोम। रोम की फुल फॉर्म होती है रीड ओनली मेमोरी, ये भी प्राइमरी मेमोरी में ही होती है। और रैम का एक बात याद रखना कि ये वोलेटाइल मेमोरी है। वोलेटाइल मेमोरी है यानी कि ये लाइट जाते ही इसका सारा डाटा गायब हो जाता है, ये मेमोरी मिट जाती है पावर सप्लाई बंद होते ही। रैम की ये खास बात है। वोलेटाइल मतलब नॉन परमानेंट है, ये अस्थायी मेमोरी है। परमानेंट मेमोरी कौन सी होती है? रोम होती है, रोम परमानेंट मेमोरी है। नेक्स्ट, कंप्यूटर साक्षरता दिवस यानी कंप्यूटर लिटरेसी डे, ये हर साल किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है यानी किस दिन मनाते हैं? कंप्यूटर लिटरेसी डे हर साल मनाते हैं फ्रेंड्स 2 दिसंबर को। 2 दिसंबर के दिन पे कंप्यूटर दिवस मनाया जाता है। और 1 दिसंबर को होता है वर्ल्ड एड्स डे। और फ्रेंड्स आपको बताना है कि विश्व INTERNET दिवस किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, कमेंट्स में लिखकर बताइएगा। तो फ्रेंड्स ये कंप्यूटर का INTERNET का थर्ड पार्ट देख सकते हैं, उसका थंबनेल में यही लिख रखा है मैंने। तो ऑप्शंस रहेंगे आपके लिए 28 अक्टूबर, 29 अक्टूबर या फिर 30 अक्टूबर। कंप्यूटर की कुंजी पटल क्या कहलाता है? कंप्यूटर का जो कुंजी पटल है, कुंजी पटल को इंग्लिश में क्या कहेंगे? कीबोर्ड। तो इंग्लिश में पूछ रखा है इसका, तो कुंजी पटल क्या कहलाता है? कीबोर्ड। ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। नेक्स्ट, सूचना राजपथ किसे कहते हैं? तो सूचना राजपथ किसको कहते हैं फ्रेंड्स? ऑप्शंस दिए गए हैं आपको। इंग्लिश में इसको क्या बोलेंगे? Information highway. English में ये लिखा हुआ आ जाए आपके लिए, इंफॉर्मेशन हाईवे किसको बोलते हैं, तो भी यही आंसर रहेगा आपका। और इसको नेटवर्कों का नेटवर्क यानी network of networks, network of networks भी बोल देते हैं। और इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल नेटवर्क। तो ये क्या है? सूचना राजपथ, INTERNET. ऑप्शन डी इसका करेक्ट रहेगा।
तो ये सारी बातें आपको बता दी। INTERNET के पिता यानी फादर ऑफ INTERNET, INTERNET के आविष्कारक या INTERNET के खोजकर्ता, जो भी कुछ INTERNET को किसने का विकास किसने किया, ये कुछ भी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया तो ये है विंट सर्फ। विंट सर्फ ने INTERNET के खोजकर्ता माने जाते हैं। और WWW के खोजकर्ता कौन है, इतनी सारी बातें आपको बता चुका हूं, तो WWW का आपको बताना है। इसकी फुल फॉर्म भी आपको कमेंट्स में लिखकर बतानी है। नेक्स्ट, सुपर computer अन्य कंप्यूटरों से किस संदर्भ में भिन्न होते हैं? सुपर computer अन्य कंप्यूटरों से अलग किस प्रकार होते हैं? तो ऑप्शंस दिए गए हैं आपको, ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, परिकलन क्षमता और वृहद स्मृति भंडार। इनकी स्मृति भंडार औरों से ज़्यादा होती है, परिकलन क्षमता औरों से ज़्यादा रहती है। असेंबलर का क्या कार्य है? असेंबलर क्या कार्य करता है? तो ये भाषाओं से रिलेटेड है असेंबलर, ये आपको बता देता हूँ, भाषाओं को कन्वर्ट करने के काम आता है ये। तो इसमें सही जवाब रहेगा असेंबलर यानी असेंबली, असेंबली लैंग्वेज को ये मशीन भाषा में बदलता है। तो इस इनमें से सही आंसर कौन सा रहेगा? असेंबली भाषा को यंत्र भाषा में परिवर्तित करना, ये इसका कार्य रहता है असेंबलर का। ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। और इसके साथ ही कंपाइलर भी होता है और इंटरप्रेटर भी होता है। वो क्या करते हैं, वो हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में चेंज करते हैं। लो लेवल लैंग्वेज यानी मशीन लैंग्वेज। मशीन लैंग्वेज में computer क्योंकि मशीन लैंग्वेज को फ्रेंड्स समझ पाता है, तो इसीलिए ये असेंबलर, कंपाइलर वगैरह, इंटरप्रेटर वगैरह यूज किए जाते हैं हाई लेवल लैंग्वेजेज को कौन सी लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए, मशीन लैंग्वेज में। मशीन लैंग्वेज को एक और नाम देते हैं बाइनरी लैंग्वेज, यानी 0 और 1 वाली लैंग्वेज। नेक्स्ट है, भारत द्वारा निर्मित पहला सुपर computer कौन सा है? तो भारत द्वारा निर्मित सुपर computer कौन सा है? परम 10,000। पहला सुपर computer भारत ने कौन सा बनाया था? परम। परम की फुल फॉर्म होती है PRAM, इसकी फुल फॉर्म होती है पैरेलल मशीन। पैरेलल मशीन इसकी फुल फॉर्म होती है। और इसको CDAC नामक संस्था ने बनाया था, जो कहाँ पर स्थित है? CDAC संस्था पुणे में स्थित है। और पहला भारत में निर्मित पहला computer कौन सा था? पहले computer का नाम था सिद्धार्थ और पहला सुपर computer परम था। नेक्स्ट, CPU का विस्तृत रूप क्या है? CPU की फुल फॉर्म क्या है? CPU की फुल फॉर्म क्या होगी? Central processing unit. तो इसमें से कौन सा सही जवाब है? Option B, central processing unit, ये CPU की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट, किस भाषा में सर्वाधिक उपयुक्त डॉक्यूमेंटेशन संभव है? कौन सी भाषा में सर्वाधिक उपयुक्त डॉक्यूमेंटेशन संभव है? चार भाषाएं आपको दी गई हैं, फोर्ट्रान, कोबोल, पास्कल और C++।
तो कौन सी भाषा है वो? ये है कोबोल भाषा। ये बिजनेस में सबसे ज़्यादा यूज होने वाली भाषा है। इसमें बी का मतलब, कोबोल की फुल फॉर्म होती है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, ये इसकी फुल फॉर्म है। यानी व्यावसायिक कार्यों में ये सबसे ज़्यादा व्यावसायिक कार्यों में प्रयोग करने के लिए इसको बनाया गया था कोबोल को। नेक्स्ट पर्सन देख लेते हैं। और फोर्ट्रॉन ये पहली भाषा थी, वैज्ञानिक कार्यों में इसका ज़्यादातर यूज होता है फोर्ट्रॉन का। इसकी फुल फॉर्म होती है फॉर्मूला ट्रांसलेशन। नेक्स्ट, भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर कौन सा है? भारत में निर्मित प्रथम सुपर कंप्यूटर आपको बता दिया है पहले ही, परम है उसका नाम। और पहला कंप्यूटर उसका नाम क्या है? सिद्धार्थ। सिद्धार्थ भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर का है। और सिद्धार्थ किसके, किनके बचपन का नाम था? महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। और भगवान महावीर के बचपन का नाम क्या था? वर्धमान। वर्धमान भगवान महावीर के बचपन का नाम था। पहला सुपर कंप्यूटर था भारत का परम 8000। परम 8000 था। इससे पहले 10,000 की बात हो रही थी। परम 10,000 वो पहला कंप्यूटर नहीं था, परम 8000 पहला कंप्यूटर था। और ये 1991 में लॉन्च हुआ था। कौन सी संस्था ने लॉन्च किया था? सी-डैक ने। सी-डैक कहाँ पर है? पुणे, महाराष्ट्र में। सी-डैक की फुल फॉर्म क्या है? Centre for development of advanced computing. और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इसका। नेक्स्ट, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप यानी आईसी चिप्स पर किसकी परत चढ़ी होती है, यानी ये किसकी बनी होती है, ये इस तरह से भी पूछ सकते हैं इस क्वेश्चन को। मेन कंपोनेंट इसका क्या रहता है? सिलिकॉन। सिलिकॉन इसका सही जवाब है। और सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया कहाँ पर है? बेंगलुरु में। बेंगलुरु में सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया है। और Silicon Valley of the world, दुनिया की सिलिकॉन घाटी कहाँ पर है? कैलिफोर्निया, यूएसए में स्थित है। तो फ्रेंड्स, आईसी चिप्स पर किसकी परत होती है? सिलिकॉन धातु की होती है। और आईसी चिप्स का आविष्कारक किसे माना जाता है? आईसी चिप्स की शुरुआत किस जनरेशन के कंप्यूटर्स में हुई? थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर में आईसी चिप्स की शुरुआत हो गई थी। और इसके आविष्कारक कौन माने जाते हैं? जैक किल्बी। जैक किल्बी उस टीम के लीडर थे जिस टीम ने आईसी चिप्स को बनाया। नेक्स्ट, निम्न में से किसे कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है, यानी फादर ऑफ कंप्यूटर किन को कहा जाता है? कौन से हैं? Charles Babbage. और चार्ल्स बेबेज किस देश के थे, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकता है। ये ब्रिटेन देश के थे चार्ल्स बेबेज। तो फ्रेंड्स, केवल क्वेश्चंस की बात होती है इस चैनल पर, जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, फालतू बकवास हम नहीं करते इस चैनल पर। विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर है। विश्व का सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर कौन सा है? उसका नाम है ENIAC, ENIAC इसका नाम है। और ये किस साल में बनाया गया था?
इस 1946 में फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर था ये। 1943 में बनाना शुरू किया था इसको सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान, और ये 1946 में बनकर पूरी तरह से तैयार हो गया था। तो फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर्स आपसे पूछे जाएं, ENIAC, UNIVAC वगैरह, ये सभी फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर्स हैं। नेक्स्ट, सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई थी? वही क्वेश्चन है ENIAC के बारे में ही। तो सबसे पहले आधुनिक कंप्यूटर की खोज हुई थी कौन से साल में? 1946 में सबसे पहले आधुनिक कंप्यूटर की खोज हो गई थी। नेक्स्ट, ओरेकल क्या है? तो इसका सही जवाब रहेगा डाटाबेस सॉफ्टवेयर। ओरेकल एक डाटाबेस सॉफ्टवेयर है। अंग्रेजी भाषा से के ही समान एक उच्च स्तरीय कंप्यूटर भाषा कौन सी है? चार ऑप्शंस दिए गए हैं, सभी की सभी कंप्यूटर की भाषाएं हैं, फोर्ट्रान, पास्कल, कोबोल और C++। तो इनमें अंग्रेजी भाषा से मिलती जुलती समान उच्च स्तरीय हाई लेवल लैंग्वेज इसमें पूछा है, हाई लेवल लैंग्वेज कौन सी है? तो वो है कोबोल। ऑप्शन सी इसका करेक्ट रहेगा, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, ये इसकी फुल फॉर्म है और बिजनेस कार्यों में यानी व्यावसायिक कार्यों में ज़्यादातर इसका यूज होता है। नेक्स्ट, कंप्यूटर आंकड़ों में अशुद्धि को क्या कहा जाता है? कंप्यूटर के डाटा में जो अशुद्धि होती है, एरर होता है, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बग बोलते हैं। कंप्यूटर डाटा में एरर को क्या बोलते हैं? बग, BUG, bug बोला जाता है। <clears throat> Next, Michael Angelo virus है, किसका वायरस है माइकल एंजेलो? एक वायरस का नाम है माइकल एंजेलो। तो फ्रेंड्स ये एक कंप्यूटर का वायरस है, माइकल एंजेलो। नेक्स्ट, कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किस व्यक्ति का है? सबसे ज़्यादा योगदान किस आदमी का है कंप्यूटर के विकास में? तो वो आदमी है John von Neumann. John von Neumann का सबसे ज़्यादा योगदान है कंप्यूटर के विकास में। और पहली प्रोग्रामर कौन थी? और ये महिला थी Lady Ada Lovelace. Lady Ada Lovelace पहली कंप्यूटर प्रोग्रामर थी। और जॉन वॉन न्यूमैन का विकास सबसे ज़्यादा योगदान है कंप्यूटर के शुरुआती विकास में। निम्न में से कौन सी वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? कौन सी है जो एक वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? ऑप्शन में बेसिक है, कोबोल है, फोर्ट्रान है और पास्कल है। तो पहली कौन सी एक वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है? पहले बता चुका हूँ, फोर्ट्रान। फोर्ट्रान एक वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है। फोर्ट्रान की फुल फॉर्म है फॉर्मूला ट्रांसलेशन और कोबोल की फुल फॉर्म है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। तो फ्रेंड्स ये वैज्ञानिक कार्यों में यूज होती है। 1957 में इसका विकास हुआ था। फोर्ट्रान और कोबोल इन दोनों भाषाओं का विकास कौन सी जनरेशन के दौरान हुआ था? सेकंड जनरेशन के दौरान इन भाषाओं का विकास हुआ था। फर्स्ट जनरेशन के दौरान मुख्य भाषा मशीनी भाषा थी। ये हाई लेवल लैंग्वेजेज हैं फ्रेंड्स, इनको लो लेवल लैंग्वेजेज में कन्वर्ट करना ज़रूरी रहता है। कंप्यूटर मशीन लैंग्वेज को ही समझता है, जिसे बाइनरी लैंग्वेज भी बोला जाता है। फ्रेंड्स, बेसिक के बारे में आपको नहीं बताया अब तक, तो बेसिक ये भी एक कंप्यूटर की भाषा है, ध्यान रखें। बेसिक आपसे पूछ ले एग्जाम में कि बेसिक क्या है, तो बेसिक एक कंप्यूटर की भाषा है। और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? बेसिक की फुल फॉर्म रहती है beginners all purpose symbolic instruction code. तो ये इसकी फुल फॉर्म होगी beginners all purpose symbolic instruction code. और ये एक कंप्यूटर की भाषा है, बहुत ही यूजफुल भाषा है ये कंप्यूटर की। IBM का पूर्ण रूप क्या है? IBM एक कंपनी का नाम है, कंप्यूटर से रिलेटेड कंपनी है। शुरुआती विकास में कंप्यूटर के बहुत ही ज़्यादा इस कंपनी का योगदान रहा है। IBM की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, ये इसकी फुल फॉर्म है। नेक्स्ट, माइक्रोसॉफ्ट एक कंपनी है कंप्यूटर की और बहुत ही फेमस कंपनी है। बिल गेट्स ने इसकी स्थापना की थी, लेकिन बिल गेट्स के साथ इसके सह संस्थापक कौन थे? बिल गेट्स के साथ कौन थे? एक और व्यक्ति, वो थे पॉल एलन। पॉल एलन और बिल गेट्स ने इस कंपनी की स्थापना की थी। CAD की फुल फॉर्म पूछ रखी है यहाँ पर। CAD की full form computer aided design, ये CAD की फुल फॉर्म है, computer एडेड डिजाइन CAD की फुल फॉर्म। नेक्स्ट, 1 किलोबाइट किसके तुल्य होता है? <clears throat> तो 1 किलोबाइट में कितने बाइट्स होते हैं? 1024 बाइट के बराबर होता है 1 किलोबाइट। और एक बाइट बराबर होता है 8 बिट्स के, 8 बिट के बराबर होता है एक बाइट। और एक निब्बल बराबर होता है 4 बिट के, 4 बिट के बराबर होता है एक निब्बल। तो ये कंप्यूटर मेमोरी की यूनिट्स हैं। सबसे छोटी यूनिट कौन सी है? बिट है। उसके बाद निब्बल आती है और उसके बाद कौन सी आती है? बाइट आती है। उसके बाद आती है किलो बाइट का नंबर आता है। ऑप्शन बी इसमें करेक्ट था। नेक्स्ट है, एक लोकप्रिय विंडोइंग एनवायरनमेंट विंडोज़ 3 माइक्रोसॉफ्ट द्वारा निर्गत की गई थी। यानी विंडोज़ 3 किस साल लॉन्च की गई थी? MS Windows, Microsoft company ने विंडोज़ सीरीज लॉन्च की है ऑपरेटिंग सिस्टम की। विंडोज़ किसकी सीरीज है? तो फ्रेंड्स ये आपको पता होना चाहिए, ऑपरेटिंग सिस्टम की ये सीरीज है। वर्ष 1990 में ये आया था विंडोज़ 3। और विंडोज़ का पहला वर्जन, सबसे पहला वर्जन, पहला संस्करण आया था कौन से साल में? 1985 में। और वो संस्करण था विंडोज़ 1.0। विंडोज़ 1 किस साल आया था? 1985 में सबसे पहले। और इससे पहले भी MS DOS आ चुका था। माइक्रोसॉफ्ट ने DOS यानी डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम लॉन्च किया था 1981 में। ये भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम था, पहला ऑपरेटिंग सिस्टम था। ये मल्टीटास्किंग नहीं था।
तो ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंधित आप मेरा पूरा डिटेल से दो वीडियोज़ में मैंने कवर किया है, तो वो पार्ट भी आप ज़रूर देख सकते हैं। पूरी डिटेल से मैंने समझाया है कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम किस साल लॉन्च हुआ था। और विंडोज़ का लेटेस्ट वर्जन 2021 में लॉन्च हुआ था, वो था विंडोज़ 11। यहाँ पर विंडोज़ 3 पूछा है, विंडोज़ 11 लॉन्च हुआ था 2021 में, वो लेटेस्ट वर्जन है विंडोज़ का। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ये लॉन्च करती है। फोर्ट्रान, अगोल और पास्कल ये कंप्यूटर की भाषाएं हैं, तीनों की तीनों। आदि भाषाओं को सिखाने के लिए किस भाषा को नींव का पत्थर कहा जाता है? तो फ्रेंड्स ये हाई लेवल लैंग्वेजेज हैं, तो ये फोर्ट्रॉन वगैरह वैज्ञानिक कार्यों में यूज ली जाती हैं। तो इनको सिखाने के लिए बेसिक नींव का पत्थर का काम करती कौन सी भाषा करती है? बेसिक, ऑप्शन बी इसका सही रहेगा। तो बेसिक की फुल फॉर्म आपको पहले बता चुका हूँ, beginners all purpose symbolic instruction code, ये इसकी फुल फॉर्म है। इसी कारण से इसको बेसिक नाम दिया गया है इन लैंग्वेजेज को सिखाने। हालांकि बेसिक का ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, बेसिक भी एक हाई लेवल लैंग्वेज है, उच्च स्तरीय भाषा है, ये खुद भी एक हाई लेवल लैंग्वेज है और कंप्यूटर की भाषा है ये बेसिक। कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किस में मापते हैं? किस में मापते हैं किसी शब्द की लंबाई? बाइट हो गया ऑप्शन में, बिट हो गया, मीटर हो गया, मिलीमीटर हो गया। तो किसी एक शब्द की लंबाई लेंथ किस में मापते हैं? बिट में। कंप्यूटर की सबसे छोटी यूनिट कौन सी है? कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी यूनिट है बिट, BIT, bit सबसे छोटी यूनिट है। उसके बाद आती है निब्बल और उसके बाद होती है बाइट। एक बाइट में 8 बिट होती हैं, 8 बिट से मिलकर एक बाइट बनती है और 1024 बाइट मिलकर बनाती है 1 किलो बाइट और 1024 किलो बाइट मिलकर बनाती है 1 मेगा बाइट यानी 1 MB। Next, सारे कंप्यूटरों में लागू होती है, तो कौन सी भाषा है वो सभी कंप्यूटर्स में लागू होती है? यानी कंप्यूटर मेनली कौन सी भाषा को ही समझता है? वो भाषा है मशीनी भाषा। मशीनी भाषा को एक और नाम देते हैं बाइनरी लैंग्वेज। बाइनरी लैंग्वेज भी इसी का नाम है, इसी को बोल देते हैं। यानी 0 और 1 पर आधारित है ये। बाइनरी डिजिट्स होती हैं कौन सी? 0 और 1, ये दो डिजिट्स हैं जिनको बाइनरी डिजिट्स भी बोल देते हैं, यानी बिट भी इनको बोल देते हैं। बिट भी इन्हीं पर आधारित है, 0 और 1 पर। तो सभी कंप्यूटर्स मशीनी भाषा को समझते हैं और ये जो दूसरी भाषाएं हैं ये मशीनी भाषा में कन्वर्ट की जाती हैं, किन के द्वारा? कंपाइलर के द्वारा, असेंबलर के द्वारा और इंटरप्रेटर के द्वारा, इनके द्वारा कन्वर्ट की जाती हैं, तब कंप्यूटर के समझ में आती हैं। मशीनी भाषा में ये कन्वर्ट होती हैं।
भाषा जिसे कंप्यूटर समझता है वह निष्पादित करता है वह कहलाती है। कौन सी भाषा है जिसको कंप्यूटर समझता है और उसको निष्पादित करता है तो वो कंप्यूटर है। पहले बता चुका हूँ, मशीनी भाषा यानी बाइनरी लैंग्वेज, मशीन लैंग्वेज भी बोल देते हैं इसको, बाइनरी लैंग्वेज बोल देते हैं। 0 1 पहले बता चुका हूँ इसके बारे में डिटेल से। भारत में सिलिकॉन वैली कहाँ पर है? सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया कहाँ पर है? बेंगलुरु में है भारत की सिलिकॉन वैली। और दुनिया की सिलिकॉन घाटी कहाँ पर है? कैलिफोर्निया यूएसए में स्थित है। वो दुनिया की वर्ल्ड लेवल की सिलिकॉन घाटी है। और गार्डन सिटी ऑफ इंडिया कौन सा शहर कहलाता है? कमेंट्स में लिखकर बताइए, गार्डन सिटी ऑफ इंडिया। कौन मस्तिष्क की कार्यप्रणाली की नकल करने वाला सबसे तेज गति वाला कंप्यूटर होगा? तो ये कौन सा मस्तिष्क की कार्यप्रणाली की ये नकल करेगा? ये कंप्यूटर होगा क्वांटम कंप्यूटर। ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। नेक्स्ट, कंप्यूटर हार्डवेयर जो आंकड़ों की बहुत अधिक मात्रा में भंडार में रख सकता है कहलाता है। कंप्यूटर हार्डवेयर जो आंकड़ों की बहुत अधिक मात्रा में भंडार के रख सकता है वो कौन सा है कंप्यूटर हार्डवेयर का पार्ट? वो है चिप। चिप वो पार्ट है जो हार्डवेयर के आंकड़ों को बहुत ज़्यादा डाटा को स्टोर कर सकता है। और सबसे ज़्यादा डाटा स्टोर करने में ये भी फ्रेंड्स इसमें गलत लिख रखा है क्वेश्चन। हार्ड डिस्क और चुंबकीय टेप ये भी डाटा को स्टोर करने में काम आते हैं। हार्ड डिस्क है, इसकी क्षमता सबसे ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा डाटा को ये स्टोर कर पाती है। टेराबाइट्स यानी टीबी में ये डाटा को स्टोर करती है। और इससे ज़्यादा डाटा कोई भी जो सेकेंडरी डिवाइसेज हैं वो कोई भी स्टोर नहीं करता। जो भी बाहर से डिवाइसेज लगाते हैं हार्ड डिस्क उनमें टॉप है। और फ्रेंड्स सबसे सबसे कम डाटा को स्टोर कर पाती है, सबसे पुरानी है फ्लॉपी डिस्क। पहले डाटा स्टोर करने में यूज की जाती थी, 1.44 MB इतनी साइज का ये डाटा स्टोर कर पाती है फ्लॉपी डिस्क। और उसके बाकी इनके CD वगैरह हो गया, DVD हो गया, बाकी इनके बीच में कार्य करती हैं ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह युक्ति जिसके द्वारा आंकड़ों को टेलीफोन के माध्यम से बाइनरी सिग्नलों की सहायता से भेजा जाता है कहलाता है, वो है फ्रेंड्स मॉडेम। मॉडेम क्या है? कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन से कनेक्ट करने के काम होता है। मॉडेम की फुल फॉर्म होती है मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर। तो पहला जो क्वेश्चन था वो भी इसी से संबंधित था, मॉडेम से संबंधित ही। तो टेलीफोन की जहां बात आ गई वहां मॉडेम ही आंसर रहेगा।
टेलीफोन लाइन से कनेक्ट करने के लिए कंप्यूटर को डाटा सिग्नल्स भेजने के लिए टेलीफोन लाइन के माध्यम से किसका यूज करते हैं? मॉडेम का। मॉडेम की फुल फॉर्म होती है modulator demodulator. Next question, memory शब्द किससे संबंधित है? तो मेमोरी से रिलेटेड मैंने कुल 4 वीडियोज इस चैनल पर अपलोड कर रखे हैं, पूरी डिटेल से पूरे टॉपिक को मैंने समझाया है। तो मेमोरी किससे संबंधित है? स्टोरेज से रिलेटेड है, स्टोरेज से संबंधित है, स्टोरेज की क्षमता से संबंधित है कंप्यूटर की। और दो प्रकार की मेमोरी होती है, primary memory, secondary memory. Primary में आती है रैम और रोम, सेकेंडरी मेमोरी में आती है CD, DVD, floppy disk और हार्ड डिस्क। नेक्स्ट, कंप्यूटर शब्दकोश में CD अक्षरों का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो CD का प्रयोग किस लिए किया जाता है कंप्यूटर शब्दकोश में? कॉम्पैक्ट डिस्क, यानी CD की फुल फॉर्म सीधे सीधे आपसे पूछ रखी है। कॉम्पैक्ट डिस्क इसकी फुल फॉर्म रहती है। और DVD की फुल फॉर्म यदि आपसे पूछ ले तो DVD की फुल फॉर्म होती है digital versatile disc. Digital versatile disc इसकी फुल फॉर्म रहती है। और डिजिटल वीडियो डिस्क, ये फुल फॉर्म भी इसकी सही रहेगी। ज़्यादातर वर्सेटाइल वाली लिखी रहती है एग्जाम्स में। डिजिटल वीडियो डिस्क ये फुल फॉर्म भी सही है इसकी। तो फ्रेंड्स, कई बार लिखते समय मैं जो भी जैसे DVD लिखा है तो कुछ जो पढ़ते जुबान से अलग निकल जाता है, लेकिन लिखता सही हूँ मैं। DVD को जैसे कई बार DVD इस तरह से कई अक्षरों में, हालांकि DVD को तो नहीं करता हूँ, औरों को गलत करता हूँ, तो आप इसका ध्यान रखें। जो लिखता हूँ वो सही लिखता हूँ। ज़्यादातर डेट वगैरह बोलता हूँ उसमें गलती कर जाता हूँ मैं, जैसे 27 को 17 बोल दिया, इस तरह से। एप्पल क्या है? एप्पल के फ़ोन आपने खूब यूज किए होंगे। तो एप्पल क्या है? फ़िलहाल 5वीं जनरेशन में भी खूब यूज किए जा रहे हैं इसके फ़ोन। तो ये चौथी पीढ़ी का एक कंप्यूटर है। Apple company iOS operating system use करती है। मोबाइल फ़ोनों में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज होता है इसका? iOS। iOS यानी आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम, ये एप्पल के मोबाइल फ़ोन्स में यूज किया जाता है। और मैक OS, ये डेस्कटॉप कंप्यूटर, लैपटॉप वगैरह एप्पल के जो भी होते हैं इसमें Mac OS, Mac operating system use किया जाता है एप्पल के में। एप्पल के प्रोडक्ट्स की एक ही खास बात है कि उनमें ऑपरेटिंग सिस्टम अलग होता है। आप और हम जो मोबाइल फ़ोन यूज कर रहे हैं उनमें एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, लेकिन एप्पल में अलग रहता है operating system, iOS operating system रहता है। कंप्यूटर भाषा फोर्ट्रान किस क्षेत्र में उपयोगी है? तो किस क्षेत्र में उपयोगी है फोर्ट्रान भाषा? फोर्ट्रान का फुल फॉर्म है, फोर से बन गया फॉर्मूला, ट्रान से बन गया ट्रांसलेशन। फॉर्मूला ट्रांसलेशन 1957 में यह भाषा आई थी।
तो ये किस क्षेत्र में उपयोगी है? विज्ञान के क्षेत्र में, व्यवसाय के क्षेत्र में उपयोगी भाषा मैं बता चुका हूँ। कोबोल है, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, इसमें B for business बनता है। तो विज्ञान इसका सही जवाब है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट रहेगा। इस बार फ्रेंड्स वीकेंड पर जो GK QUIZ CONTEST live आयोजित किया जाएगा अद्भुत प्रश्नोत्तरी के तहत इसी वीडियो के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो इनको ध्यान रखें। ये क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे लाइव कॉल पर, फ़ोन पर पूछे जाएंगे आपसे, और प्राइज मनी भी आप जीत पाएंगे। तो फ्रेंड्स वीकेंड पर इस चैनल पर क्विज आयोजित होती हैं, हर एक वीकेंड पर तो नहीं, लेकिन महीने में 2 बार वीकेंड पर, और आगे ये हर एक वीक में भी आयोजित की जाएंगी, वीकली आयोजित की जाएंगी ये GK QUIZ CONTEST. तो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। इसी तरह से जुड़े रहिए मेरे चैनल से।